राम राम भाइयों, आज का वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है क्योंकि आज आपको मैं बताने वाला हूं कि Windows 11 को कैसे बूटेबल बनाए। तो उसके लिए मैं दो चीज़ों की आवश्यकता होगी, पहला है Rufus, दूसरा है Windows 11 ISO file. तो let's go on computer screen. सबसे पहले हम गूगल ओपन करेंगे और हमें गूगल में टाइप करना है Windows 11 Download ISO। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट मेरे सामने आ चुकी है, हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह का पेज हमारे सामने ओपन होगा और अब हम नीचे आएंगे। इसमें नीचे हमें यहाँ से सेलेक्ट करना है Windows 11 multi edition ISO for 64 devices. इसके बाद हमें download पर क्लिक करना है। Download पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर हमें क्लिक करना है और हमें हमारी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। यहाँ पर मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद में हमें कंफर्म पर क्लिक करना है। कंफर्म पर क्लिक करने के बाद में हमें 64 बिट download पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में देखिए हमारे सामने download का ऑप्शन आ गया। यहाँ से मैं download पर क्लिक करता हूँ और ये download होना शुरू हो चुका है। लेकिन ये ऑलरेडी मैंने download कर रखा है, इसलिए मैं यहाँ पे इसको पोस्ट कर देता हूँ। अब हमें हमारा जो नेक्स्ट software है वो download करना है Rufus. तो यहाँ पर मैं टाइप करूँगा Rufus download और कुछ इस तरह की सर्च इंजन में हमारे सामने आ चुका है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ये पेज मेरे सामने आ चुका है। नीचे हम जाएंगे तो हमें download के ऑप्शन सामने दिखाई देंगे। तो ये चार ऑप्शन मेरे सामने आ रहे हैं और यहाँ पर मैं पोर्टेबल वाला वर्जन download करूँगा। ये मैं download कर रहा हूँ, मैंने क्लिक कर दिया है और ये देखिए download पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, ये download हो चुका है। दोनों फाइलें मेरे सामने हैं डेस्कटॉप पर। अब मुझे Rufus पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यस कर देना है। देखिए ये इंटरफेस मेरे सामने ओपन हो चुका है। अभी डिवाइसेस में ब्लैंक आ रहा है, किसी तरह की कोई पेन ड्राइव लगी हुई नहीं है। मैं पेन ड्राइव यहाँ पर इंसर्ट कर रहा हूँ। इंसर्ट करने के बाद में यहाँ पर पेन ड्राइव का या बूटेबल फ्लैश ड्राइव उसका नाम आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पे नाम आ चुका है, वीसी नाम से मेरी पेन ड्राइव है, उसका नाम आ चुका है, सोलह जी बी की पेन ड्राइव है। नेक्स्ट हमें नीचे आना है और यहाँ पे सिलेक्ट करना है जो हमारी iso फाइल है उसको सिलेक्ट करना है।
सेलेक्ट करने के बाद में ये देखिए डेस्कटॉप पर है और ये सिलेक्ट मैं कर रहा हूँ उसको। सिलेक्ट करने के बाद में नीचे ऑप्शन आ गए हैं, ये वाले ऑप्शन को छोड़ देना है एज इट इज़. नीचे ऑप्शन आ रहा है जीपीटी और एमबीआर। एमबीआर का मतलब है कि अगर आप पेन ड्राइव को Legacy में बनाना चाहते हो तो एमबीआर आपको सिलेक्ट करना है, और अगर जीपीटी में बनाना है तो आप तो आपको जीपीटी सेलेक्ट करना है। जीपीटी का मतलब होता है UEFI। तो यहाँ पे मैं जीपीटी बना रहा हूँ क्योंकि मुझे UEFI चाहिए। नीचे आप अपनी पेन ड्राइव का कोई भी आप नाम दे सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर इसका नाम वीसी दे रहा हूँ। और उसके बाद में आपको सीधा स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे मैं स्टार्ट पे क्लिक करूँगा प्रोसेस शुरू हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कुछ मैसेज आ रहा है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैसेज है। देखिए हमारे सामने ऑप्शन आ रहा है कस्टमाइज विंडोज़ इंस्टॉलेशन, तो हमें दोनों ऊपर वाले रहने देना है, remove requirement for four G B plus RAM secure boot and T P M two point zero. अगर इसको आप यहाँ पर टिक लगा देते हैं तो इसका मतलब ये ये हुआ कि आप पुराने लैपटॉप जो आते हैं पुराने मॉडल के, उस पर भी आप विंडो इंस्टॉल कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पर टिक लगा देना है, सेकंड वाले पे भी रहने देना है, और यूज़र नेम किस नाम से बनाना है वो यहाँ पे डाल देना है। एच पी ऑलरेडी लिखा हुआ है, आप अपना नाम डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं। और हमें ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद में ये कह रहा है कि आपका जो डेटा है पूरा का पूरा डिलीट हो जाएगा पेन ड्राइव से, तो कंफर्मेशन कर लें कि आपके पेन ड्राइव में कोई इंपॉर्टेंट डेटा ना हो। मैं यहाँ से ओके कर रहा हूँ। ओके करने के बाद में देखिए यहाँ पे प्रोसेस शुरू हो चुका है। लगभग पाँच से दस मिनट का समय लगेगा। यहाँ पर मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ जिससे जल्दी से ये काम हो जाए, आपका टाइम वेस्ट ना हो।
तो गाइस वीडियो आपका बहुत ही पसंद आया होगा, कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ना जाने कब किसको जरूरत पड़ जाए। और नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।